हाई एवरिवन वेलकम बैक तो अनदर वीडियो दोस्तों मैं इसका देखे पासवर्ड भोल चुपाऊं अब हमें इसको रिसेट करना है कब कभी ऐसा होता है हमार पास कोई कंप्यूटर लैप्टॉप होता है और हम उसे काफी दिन बाद ओपन करते हैं और इसी वज़े से हम हम पासवर्ड भोल जाते हैं और हम उसे ओपन नहीं कर पाते हैं तो आज की इस वीडियो हम यहीं जानेंगे किस तरह से हम पासवर्ड को रिसेट करेंगे पासवर्ड डाला आप देखे जिसे में ओक के पक किलिक करता हूं तो यहां देखे पासवर्ड यह इनकर्रक्ट बता रहा है अब हम इसको रिसेट करेंगे तो उसके लिए हमें अगर हमारे पास कोई कंप्यूटर है तो उसका हम सीधे पिलक को अनपिलक कर देंगे जो लाइट उसको डिसकनेक्ट कर देंगे ऐसा हम तीन से चार बार करेंगे अगर लैप्टोप है तो लैप्टोप में यहां पर पावर बटन है हमारे पास लैप्टो दवाते हैं, तो यह बंद हो चुका है, अब इसके बाद फिर हम इसको दवाते हैं, और यह ओन हो गया है, अब फिर हम इसको हमें, फिर से हमें पावर की दवाना है, और दवाना है, जब इस्टार्टिंग विंडो लिखा आजए, तब हम यह प्रोसेस करना है, तो मैं इसको फिर दवाता हूं, वाच सेकेंड के लिए, अब यह बंद हो चुका है, फिर इसके बाद फिर रिस्टार्ट करेंगे, आप इसके ब बेटी निकालेंगे, तो यह इस तरह का ओप्शन हमें देखने को मिलेगा, यह रहा, लॉंच स्टार्टप प्रिप्यार, इसको हमें ओप्शन को ओन करना है, अब हमें इस पर हमें किलिक करना है, एंटर करना है, हमें पासवर्ट रिसेट करने के लिए, तो इस पर हमें एं लेगा और यहां पर देखिए कुछ इस तरह खामें इंटरफेस देखने को मिलता है तो हमार समने एगे पॉप फिंडो तो हमें रिस्टोर पर क्लिक नहीं करना है हमें कैंसल पर क्लिक करना है कैंसल पर क्लिक करेंगे इसके बाद थोड़े और प्रोसेसिंग होगा, यहाँ पर थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, यहाँ पर थोड़ा टाइम लग सकता है, दिस से पंदर मेट तक का यहाँ पर टाइम लग सकता है, तो इसके बाद इस तरह का मेसेज आता है, स्टार्ट अप प्रिपेर का, तो इसमें हमें दो ओप्शन मिलते हैं, आमें इन दोनों ओप्शनों को नहीं चेड़ना है, उसके बाद हमें नीचे व्यू प्रोवलम डिटेल पर किलिक कर देना है, जिसे हम किलिक करेंगे तो यहां पर यह कुछ एक्सपेंड होगा, खुलके आया कुछ और इसमें हमें सबसे नीचे जाना है, और नीचे जाने गबाद यहां पर यह जो दिखाई दे रहा है, .txt वाला लिंक इस पर हमें एक बाद किलिक कर देना है, जिसे हम किलिक करेंगे तो यहां पर यह नोटपेड ओपन हो जाएगी, नोटपेड ओपन होने के बाद हमें इसको यहां से सेवेस करना है, सेवेस पर किलिक किया, इसके बाद हमें यहां पर सेवेस टाइप है, तो यहां पर हमें आल फाइल को सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करने के बाद देन हम जाएंगे, अपनेокойप्टर को सेलेक्ट करेंगे अमें जिस drive में हमारी window installed है, उसको चैनल करना तो हमारी ई में है, तो हम इसको double click करके open करेंगे, इसके बाद हम windows folder इसको open करेंगे, इसको open करने के बाद हम system 32 folder को open करेंगे, तो हम system 32 को यहां पर open कर लेते हैं, यह रहा system 32 इसको open किया, इसको open करने कबाद अब हमें इसमें utilman के फाइल है, उसको हमें खोजना है, search करना है, तो चलिए मैं यू प्रेस करता हूँ, तो यहां पर और निचे चलते हैं, यहां पर utilman, तो यहां पर यह रही, utilman, तो इसको हमें, पहले इसको हम rename करते हैं, फिर इसको हम यहां से, इसको हम copy कर लेते हैं, कोपी करने बाद हम इसको rename कर देंगे, तो इसको मैं one लिख देता हूँ, इसको हम no कर देंगे, इसके बाद हमें, cmd को open करना है, cmd open करते हैं, कर देंगे, इसको हम हम लेंगे, बादा हैं, झालम, इसको क carbonB में, मॉत बाद हैं, मॉत कर देंगे, कfrom मैं ले मते हैं, मॉत हम ले पर खॉर्वे, जिसकी उन्रवा करें, क्यें़ कर तेंगें में लेंग invaluable कर ने दे uवड हो देंगी, यह जहीं CMD अब इसको हम रिनेम करेंगे और यहां पर हम उसको पेस्ट कर देंगे और इसके बाद हम इसको इसके बाद हम सबको कैंसिल करते चले जाएंगे इसको भी इसको भी इसको भी और इसको हम फिनिस कर देंगे कि फिनिस करने के बाद यह हमारा जो लेप्टोफ है रिस्टार्ट होगा रिस्टार्ट होने के बाद यहां पर यह विंडो इस्टार्ट हो चुकी है अब उसके बाद हमें फिट्शे ओई उप्शन आ गया है पास्वर एंटर करने का लेकिन हमें पास्वर एंटर नहीं करना है हमें यहां पर लेप्ट साइड में देखिए यहां पर इस ओफ एक्सिस का ओप्शन दिख रहा है हमें इस पर सिंपली क्लिक करना है जिसे हम क्लिक करेंगे तो यहां पर cmd command prompt open हो जाते है तो मैं यहां पर zoom करके दिखा देता हूँ आपको पास ले जाके यहां पर cmd open हो चुकिए अब इसमें हमें कुछ type करना है तो type करने के लिए हमें यहां पर type करना है control control user passwords और यहां पर हम to type करेंगे और यहां पर हम interface कर देंगे इतना करने बाद यहां हमारे सामने एक और यहां पर pop up window open होती है user account के नाम से तो यहां पर हम सीधर नीचे यहां पर देखे reset password का option दिख रहा है तो यहां पर हम इस पर click करेंगे तो यहां पर reset password का option आप चाहें तो यहां से new password set कर सकते हैं confirm new password कर सकते हैं फिलाल मैं password set नहीं कर रहा हम सीधा ok पर click कर देता हूं और यहां पर भी मैं ok पर click कर देता हूं इसके बाद हम इसे close कर देते हैं अब यहां पर देखे अब यहां पर इस icon पर click करता हूं तो यहां देखे जो हमारा laptop है वह successfully यहां पर देखे open हो चुगा है जो password set था वह यहां पर break हो चुगा है reset हो चुगा है तो दोस्तों इस तरह से हम अपने किसी वी laptop या फिर computer का password reset कर सकते हैं so I hope वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी यह information आपके काफी helpful होगी तो इस वीडियो बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में ने topic के साथ अब तक के लिए बाई बाई जैंग